सूरज पुट्टीটা এদিকে এদিক করছে।
नमस्कार, मैं आपका दोस्त engineer Prabhat Kumar Singh, Nirala construction YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, डेली की भांति आज एक और वीडियो लेकर मैं आप लोग के लिए हाजिर हो गया हूं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बनता हुआ घर जिसका साइज है 25 फीट बाई 25 फीट, मतलब 625 स्क्वायर फीट में बन रहे इस घर का walkthrough दिखाने वाला हूं। इस घर के अंदर ले जाकर दिखाऊंगा कि किस तरीके से काम किया जा रहा है। अगर आप भी इस साइज़ के आसपास का साइज़ में घर बनाने वाले या फिर घर बनाने का प्लानिंग कर रहे हैं तो इस वीडियो से बहुत सारा आइडिया आप ले सकते हैं। चलिए इस घर के अंदर चलते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस घर में आपको 2 बेडरूम के अलावा हॉल, किचन, बाथरूम, उसके साथ साथ स्टेयर भी देखने को मिलेगा। मतलब मात्र 625 स्क्वायर फीट में ही यहाँ पे कंप्लीट घर बनाया जा रहा है। साइड की तरफ का बात किया जाए तो कुछ भी यहाँ पे खास करने का कोशिश नहीं किया जा रहा है। जो भी डिज़ाइनिंग है उसे आगे में ही लगाया जा रहा है। जब जब ये घर कंप्लीट होते रहेगा उससे वैसे मैं आप लोग के लिए वीडियो लाते रहूँगा। बहुत सारा आइडिया आप लगा सकते हैं इस घर को देखते हुए। देखिए, ये है इस घर का फ्रंट व्यू। आगे की तरफ जो सीढ़ी का लैंडिंग है उसे आप देख सकते हैं। ये हेडर रूम बनाया जा रहा है और वहाँ पे कुछ विंडो पे डिज़ाइन भी बनाया जा रहा है, आप देख सकते हैं। ऊपर चल के मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे इसे बनाया जा रहा है। यहाँ से एक एग्जिट भी है, एग्जिट डोर, ये क्योंकि ये सीढ़ी रूम है, छोटा सा एग्जिट डोर। यहाँ से मेन एंट्रेंस है इस घर का। और वहाँ पे जो बेडरूम है उसके ऊपर देख सकते हैं कि सिंपल डिजाइन वाला छज्जा लगाया गया है और उसके जस्ट ऊपर देखेंगे तो लगभग 3 फीट बाहर छज्जा निकाला गया है। तो इस टाइप का अगर आप छज्जा निकालते हैं तो उस छज्जा पे आपको ये करना है कि जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे जो पट्टी का डिज़ाइन है उसे बनाया जा रहा है। आप देख सकते हैं स्प्रिंग डिज़ाइन भी इसे कुछ लोग बोलते हैं। हल्का जूम करके दिखाने का कोशिश करता हूँ, देखिए। और इसके ऊपर अगर आप स्टेनलेस स्टील का रेलिंग लगाते हैं या फिर एमएस का भी, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। आप चाहें तो इसके कॉर्नर पे भी नीचे के साइड जो पट्टी डिज़ाइन होता है, स्टेप डिज़ाइन, उसे लगवा सकते हैं। तो ये तो दोस्तों बात था बाहर का कि बाहर किस टाइप का काम किया जा रहा है। चलिए अब चलते हैं अंदर और देखते हैं कि कैसा इसे बनाया जा रहा है। ये है इस घर का मेन एंट्रेंस और इस एंट्रेंस के जस्ट बगल में ही आप देखेंगे तो आपको एक विंडो के लिए भी जगह छोड़ा गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये है एंट्रेंस। तो ऐसा करते हैं तो ये आपके जो हॉल है वहाँ पे जो वेंटिलेशन होता है या फिर लाइट का जो व्यवस्था होता है काफ़ी अच्छा रहता है। आपको जो नेचर का जो लाइट है वो आपको मिल जाता है, आप देख सकते हैं।
कुछ इस टाइप से ब्रिक सोलिंग किया जा रहा है और घुसने के साथ ही आपको यहाँ पे मिल जा रहा है हॉल। ये देखिए हॉल है, इसे डाइनिंग एरिया के रूप में भी इस्तेमाल किया जाएगा। इसी के जस्ट आप देखेंगे तो पीछे साइड मिलता है आपको इस घर का किचन। बात किया जाए चौड़ाई का तो सात फीट चौड़ा इस हॉल को रखा गया है और जो किचन है उसका भी चौड़ाई सात फीट रखा गया है। सात फीट बाई नौ फीट का ये किचन है। चलिए मैं आपको सबसे पहले किचन ही दिखाता हूँ, उसके बाद बायां साइड का देखेंगे और फिर दाहिने साइड का कि कैसे बनाया जा रहा है। इससे मैं समझने में आपको आसानी होगा। तो इंटर के साथ आपको मिला हॉल, हॉल के जस्ट पीछे आपको मिलता है किचन सात फीट बाई नौ फीट का। और यहाँ पे देखेंगे तो स्लैब का जो ढलाई का काम है वो किया गया है, आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से इसका शटरिंग किया जाता है। इस बॉक्स नुमा यहाँ पे डिज़ाइन बना दिया जाता है प्लाईवुड का, फिर आप ये लकड़ी का देख रहे हैं। और यहाँ पे जो साइज़ का आपका सिंक है तो उसी साइज़ का यहाँ पे जगह आपको छोड़ना चाहिए। देख सकते हैं स्लैब की ढलाई ज़मीन से चौंतीस इंची ऊंचा इसको रखा गया है, एक दो इंची और ऊपर में बढ़ेगा, इसके ऊपर में जब ग्रेनाइट लगाया जाएगा। एक विंडो भी आपको देखने को मिल रहा है, इसके जस्ट ऊपर एडजस्ट फैन के लिए भी जगह छोड़ा गया है। और एक बात और, जब आप किचन बनाते हैं तो किचन से संबंधित सामान को रखने के लिए आप इसमें एक छोटा सा इस टाइप का छज्जा भी दिलवा सकते हैं। इतना मोटा ज़रूरी नहीं है, ढाई इंच के आसपास में भी आपका काम चल जाएगा। तो देखिए कुछ इस टाइप से इस घर को बनाया जा रहा है। यहाँ से हम लोगों ने इंटर किया था। अब चलिए बायां साइड का, दाहिना साइड का बात कर लेते हैं। तो इधर आपको दो रूम देखने को मिल रहा है और दोनों जो इस घर का बेडरूम है उसे आप देख सकते हैं। 25 फीट चौड़ाई है तो साढ़े बारह फीट बाई साढ़े बारह फीट का रखा गया। और इस रूम का चौड़ाई के बात किया जाए तो 12 फीट और इस रूम का भी, भी 12 फीट आप देख सकते हैं। दोनों बराबर साइज का रूम बनाया जा रहा है। चलिए इस टाइप जो कॉर्नर वाला रूम है वहाँ पे ले चलते हैं। एक बार फिर से मैं आपको समझाऊंगा, बस आप अभी देखते जाइए कि किस तरीके से काम किया जा रहा है। तो ये देखिए सोलिंग, ब्रिक सोलिंग, कॉर्नर वाला है रूम, इसलिए डबल विंडो लगभग चार फीट बाई चार फीट का। ये भी विंडो का साइज सेम है, चार फीट बाई चार फीट का देख सकते हैं इसे किया गया है। और प्रॉपर जो सामान रखने की व्यवस्था है वो यहाँ पे भी किया जा रहा है, आप देख सकते हैं छज्जा यहाँ पे लगाया जा रहा है। और डबल विंडो आप इस टाइप से लगाते हैं तो आपको प्रॉपर जो वेंटिलेशन होता है तो काफ़ी अच्छा रहता है, जो बाहर से हवाएं आते हैं आप देख सकते हैं। हवा और लाइट का कभी भी आपको दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा अगर आप डबल विंडो लगाते हैं तो। ये उसके बगल वाला रूम में चलते हैं।
लगभग तीन फीट बाई सात फीट का दोनों डोर है। यहाँ पे भी आपको मिलता है सेम साइज बारह फीट बाई साढ़े बारह फीट का। और ये भी कॉर्नर वाला ही रूम है, आगे साइड से आगे वाला कॉर्नर है, इसलिए डबल विंडो यहाँ पे भी देख लीजिए। तो कुछ इस टाइप से यहाँ पे भी बनाया जा रहा है डबल विंडो के साथ इस घर को। और इसके ऊपर में भी आप छज्जा देख सकते हैं। जब आप छोटा घर बनाते हैं तो छज्जा का इस्तेमाल आप कीजिए, अपना जो घर का सामान है उसे आसानी के साथ रख पाएंगे। आप चाहें तो वार्डरोब भी बना सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, मैं आपको समझाने का कोशिश करता हूँ, फिर उसके बाद दाहिने साइड चले गए। यहाँ से हम लोगों ने इस घर में इंटर किया था, बिल्कुल बीचों बीच। इंटर करने के साथ ये हॉल रहा, हॉल के उधर किचन सात फीट बाई नौ फीट का, फिर साढ़े बारह फीट बाई बारह का दो रूम बाएं साइड में आपको देखने को मिला था। अब चलते हैं दाहिने साइड। दाहिने साइड में आपको हॉल के जस्ट बगल में ही आपको मिलता है सीढ़ी रूम, इससे मैंने आपको बाहर से दिखाया था। साइज का बात किया जाए तो साढ़े बारह फीट बाई छः फीट में सीढ़ी है इस घर का। और बाहर तरफ से भी मैंने दिखाया था, एक एग्जिट डोर था, वो यही था। यहाँ से अभी आप इंटर हो सकते हैं। ये बहुत अच्छा है। देखिए, जब आप दो या तीन भाई हो तो ऊपर की तरफ अगर दूसरे भाई रहते हैं तो उनको इस तरह आने का, इससे मैं बात का बात कर रहे हैं फ्यूचर का, तो इधर आने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो ऊपर वाला फ्लोर पर रहना चाहते हैं तो फिर उनको हॉल में इंटर होने के या घर में इंटर होने की ज़रूरत नहीं है। वो चाहें तो इधर से भी आसानी के साथ आके अपना ऊपर जा सकते हैं। अगर आप रेंटर भी देते हैं तो उनके लिए भी काफ़ी अच्छा होगा। बाहर से इंटर करेंगे, फिर यहाँ से वो ऊपर की तरफ चले जाएंगे। इससे आपका प्राइवेसी है वो, उसका जो खतरा है प्राइवेसी लीक होने का वो नहीं रहता है। तो ये तो था इधर सीढ़ी रूम। उसके बाद उसके जस्ट पीछे में आप देखेंगे तो टॉयलेट और बाथरूम बनाया जा रहा है। ये गली है तीन फीट का। और इसके इधर में देखेंगे तो लगभग नौ इंच, नौ फीट बाई तीन फीट का टॉयलेट आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये बगल में बाथरूम। तो इस टाइप से इस घर को बनाया जा रहा है, आप देख लीजिए। चलिए मैं एक बार फिर से बाहर से आपको दिखा देता हूँ ताकि सारा बातें आपको फिर से अच्छे तरीक़ा से समझ में आए। तो देखिए पच्चीस फीट बाई पच्चीस फीट का घर, अंदर में जैसे ही हम लोग इंटर हुए, चलिए मैं दिखाता हूँ। जैसे ही इंटर हुए आपको मिला हॉल, बायां साइड में मिला रूम, फिर इसके दाहिने साइड में मिला था आपको सीढ़ी। जैसे ही हॉल से आगे बढ़े तो उसके अपोजिट साइड में मिल जाता आपको किचन, इधर दो रूम तो आप देखें ही। फिर दाहिने साइड का बात की जाए तो आपको मिल जाता है सीढ़ी रूम, उसके जस्ट बगल से एक गली मिलता है आपको और वहाँ पे आपको मिल जाता है टॉयलेट और बाथरूम।
तो इस टाइप से कंप्लीट घर आप देख सकते हैं, मात्र 625 स्क्वायर फीट में ही। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।